ExamVidhyalaya को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। जय हिंद।
नमस्कार दोस्तों, मैं आकाश शेखावत आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel examvidyalaya में। चलिए आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि मैं लेकर आ गया हूं आपके लिए फिर से एक टाइम प्रॉफिट एंड लॉस की बहुत मज़ेदार वीडियो जिसमें आपको क्वेश्चन मिलेंगे मेंस लेवल के। ठीक है, तो इससे बने रहिएगा इस चैनल पर। ठीक है, अभी अगर आपने अभी तक चैनल को लाइक नहीं किया है तो please like and share and subscribe करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ठीक है, तो पहला से क्वेश्चन से स्टार्ट करता हूँ। आज का पहला क्वेश्चन है, देखिए पहला क्वेश्चन तो थोड़ा नॉर्मल है क्योंकि एक थोड़ा बेसिक डालना पड़ता है। ठीक है, बाकी क्वेश्चन आपको अच्छे लेवल के मिलेंगे। ठीक है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा, आपसे गुजारिश है वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखेगा। चलिए, तो स्वागत करता हूं आपका फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल ExamVidhyalaya में। चलिए देखिए, क्वेश्चन कह रहा है आपका कि यदि किसी वस्तु को 200% के लाभ पर बेचा जाता है तो इसके क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का मुझे रेशियो ज्ञात करना है। ऑप्शन मैंने एक किसी भी क्वेश्चन में नहीं डाले हैं क्योंकि अब वक्त आ गया है कि बिना ऑप्शन के सॉल्व करना और वो भी बरवली सॉल्व करना। एक बार आपको मैं क्वेश्चन को समझाऊंगा, उसके बाद आप खुद कीजिएगा। ठीक है, देखिए क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु के 200% के लाभ पर बेचा जाता है तो उसका मुझे विक्रय मूल्य ज्ञात करना है। किस तरह से करेंगे ये देखिएगा। मान लो मैं कोई वस्तु, वस्तु खरीद के लाया हूँ तो मुझे कॉस्ट प्राइस होगा, बिल्कुल क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है इस बात से मुझे। मैंने वस्तु मान ली कि मैंने 100 रुपये की खरीदी, ठीक है, 100 रुपये की खरीदी और मैं उसको 100 रुपये में ही बेच दूँ तो मुझे क्या होगा, नो प्रॉफिट होगा और नो लाभ होगा। ठीक है, मैंने तो कुछ किया नहीं है ना, मैंने ना मैं 100 रुपये की चीज़ ले गया, 100 रुपये में बेच दिए तो मुझे कोई ना प्रॉफिट हुआ ना कुछ लाभ, हाँ, लॉस हुआ। तो मैं क्या करूँगा, 100 रुपये की वस्तु को अगर मैं 100 रुपये में और डाल के इसको 200 रुपये में बेच दूँ तो मैं कह सकता हूँ कि मुझे 2 गुना लाभ हो गया। बिल्कुल क्लियर जी बिल्कुल। अगर मैं इसी चीज़ को मैं 300 रुपये में बेच दूँ तो मुझे 3 गुना हो गया। 3 गुना का क्या मतलब है कि यहाँ पे मुझे 200% के अधिक लाभ पर मिला। ठीक है, तो इसका रेशियो क्या आ जाएगा, 100 रुपये की चीज़ को 200% अधिक यानी कि मैं 300 रुपये में बेच देता हूँ, 200 रुपये अधिक में बेचा यानी कि 300 रुपये में बेचा, तो यहाँ से मैं निकाल सकता हूँ रेशियो कितना आएगा, वन रेशियो थ्री, और यही क्या होगा मेरा राइट आंसर। जी बिल्कुल सॉल्व हो गया बरबली। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं इसी बीच। अगला क्वेश्चन मॉडरेट है, थोड़ा लेवल अच्छा है इसका। ठीक है, क्वेश्चन को देखिएगा अच्छे से करिएगा। देखिए, एक राहुल एक मशीन जो कि 5 लाख में घाटे में बेचता है, यदि उसने उसे 7 लाख में बेचा होता तो उसका लाभ पूर्व घाटे का 7 गुना होता। मशीन का मुझे क्रय मूल्य ज्ञात करना है कि उस मशीन का भैया मेरा क्रय मूल्य क्या है। चलिए देखिए किस तरह से होगा, क्वेश्चन को एक बार नज़र लगाते हैं। ठीक है, क्वेश्चन है आपका कि देखो पहले एक चीज़ मैं बताऊँ, आज मुझे ये बताओ लॉस क्या होता है। मैंने आपको बताया था लॉस इक्वल टू होता है तुम्हारा cost price minus selling price, ठीक है भैया। कॉस्ट प्राइस ज़्यादा होगा और सेलिंग प्राइस कम, कम होगा तभी तो मुझे घाटा होगा। यानी कि मैं कह सकता हूँ मैं सौ रुपये की चीज़ लेके आया था, मैंने अस्सी रुपये में बेच दी, यानी कि सेलिंग प्राइस मेरा कम है, कॉस्ट प्राइस मेरा ज़्यादा है, तो मेरा क्या हुआ, लॉस हुआ ना मुझे बीस रुपये का। बस यही बात है। अगर मैं इसी बात से मैं प्रॉफिट की बात करूँ तो प्रॉफिट क्या होगा, आप कहोगे भाई साहब ज़्यादा की चीज़ बेचोगे और कम में खरीद के लाओगे तुम, तभी तो तुम्हें आपको क्या होगा, प्रॉफिट होगा। यहाँ तक बात क्लियर? जी बिल्कुल क्लियर। अब मुझे यहाँ पे क्वेश्चन में एक चीज़ नज़र आ रही है कि यहाँ पे कॉस्ट प्राइस मेरा कितना था, कॉस्ट प्राइस मुझे पता नहीं, मैंने पाँच लाख रुपए में घाटे में बेच दिया से, लाख हटा दो पचास लिख दो सीधे, ठीक है, पचास लिख दो, ठीक है, पचास लाख मान लो, लाख तो अपने बाद में लिख देंगे आराम से, ठीक है। और ये क्या कहता है, मेरा एसपी था, एसपी कितने में बेच दिया था मैंने, कितने में बेचा घाटे में, साठ लाख में, ठीक है, साठ लाख में बेच दिया था, माइनस सीपी हो गया। क्लियर? बिल्कुल क्लियर। अब मुझे क्या करा, इसका मुझे पूर्व घाटे का सात गुना है, यानी कि ये सात गुना है आपका, ठीक है। तो यहाँ से मैं निकाल सकता हूँ, थोड़ा कलर चेंज करता हूँ, ये वाला लेता हूँ, यहाँ से मैं कर सकता हूँ कि आपका आठ सी पी जो कि कहाँ से आया, सात सी पी ए, एक सी पी ए, आठ सी पी बराबर साठ प्लस साढ़े तीन सौ। यहाँ से मैं निकाल दूंगा और आसानी से कि सी पी की वैल्यू कितनी आ गई, इक्यावन पॉइंट टू पाँच लाख। और ये क्या है आपका राइट आंसर। सिर्फ और सिर्फ एक और दो लाइन में हो गया सवाल। क्लियर? दो लाइन में हो गया सवाल। चलिए ये बिल्कुल ठीक है, तो दो लाइन में आपका सवाल हो गया, ठीक है। किस तरह से निकाला था मैंने, देखिए मुझे क्या करना है कि सीपी का जो मुझे दे रखा है ना, मुझे वही करना है, ठीक है। देखो ये क्या कह रहा है कि पाँच लाख रुपए में घाटे में बेचता है, यदि उसने सात लाख रुपए में बेचा होता तो उसका लाभ पूर्व लाभ का कितना गुना होता, सात गुना होता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। आपका ये क्वेश्चन है किसी, ये देखिएगा, तो ये क्वेश्चन है 140 में 80 पेन बेचने पर एक व्यापारी 30% की हानि पर 30% का लाभ कमाने के लिए उसे एक सौ चार रुपये में कितने पेन बेचने चाहिए। यानी कि कहने का मतलब ये है कि एक सौ चालीस रुपये में के वो 80 पेन खरीद के लाया था, अस्सी, एक सौ चालीस में अस्सी पेन बेचेगा एक व्यापारी तो उसे एक सौ, सॉरी, तीस परसेंट का उसे कितना होगा, लॉस होगा। अगर वो कितना कमाना चाह रहा है, एक सौ तीस परसेंट तो लाभ कमाना चाह रहा है यहाँ पे, ठीक है, और 104 रुपये में कितने पेन बेचेगा, 104 रुपये में वो कितने पेन बेचेगा कि उसे 130 परसेंट का लाभ हो। यहाँ पे मैंने क्वेश्चन डाटा कुछ मैथमेटिकल तरीके से लिख दिया है कि आप यहाँ से आप समझ सकते हैं। देखिए इसका एक बेसिक सा फॉर्मूला होता है, जो कि फॉर्मूला के लिए मैं कलर ले सकता हूँ ये वाला, ठीक है, ये कलर मैंने ले लिया यहाँ से, ठीक है। फॉर्मूला होता है मेरा, ये देखिएगा फॉर्मूला मेरा क्या होता है, देखिए फॉर्मूला मेरा होता है कि R upon Q, R upon Q percent, ठीक है। ये आप बात याद रखिएगा, आर फोर होता है रेट और क्यू फोर होता है मेरी क्वांटिटी और परसेंट में से होता है मेरा प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट हुआ था मेरा। क्लियर, उम्मीद करता हूँ आपको बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। चलिए, ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको बात समझ में आ गई होगी। चलिए देखिएगा, मुझे क्या करा है कि 80 पेन बेचने पर एक व्यापारी को 30 परसेंट की हानि होती है। मैंने क्या कहा था, ऊपर क्या आएगा, रेट आएगा, क्वांटिटी आएगी, ठीक है, कितने पे रेट आएगा, तो रेट मेरा कितना हुआ 140, क्लियर, 140 बटे अस्सी मल्टीप्लाई सेवेंटी, सेवेंटी मेरा क्या है, हानि हुई थी, क्लियर। 140 में बेचने पर 80 पेन को मैंने बेचा था तो मुझे 70 परसेंट हुआ, यानी कि हानि हुई। उसी बीच को मैं सौ, यानी कि मुझे एक सौ कितने, एक सौ चार, एक सौ चार पे में एक्स परसेंट, यानी कि एक्स मेरा क्या है, क्वांटिटी है, और यहाँ पे कितना आएगा 130, क्योंकि 130 परसेंट की मुझे वैल्यू क्या थी, ठीक है। यहाँ से मैं एक्स का मान निकाल सकता हूँ आसानी से। जब यहाँ से मैं एक्स की वैल्यू निकालूंगा तो मेरा क्या इतना था, एक सौ चालीस बटे अस्सी इंटू सत्तर इक्वल टू एक सौ चार बटे एक्स इंटू वन थर्टी, ठीक है। यहाँ से मैं काट दूंगा थ्री अट्ठे एक सौ चार, ठीक है, और यहाँ से मैं काट दूंगा जीरो से जीरो, ठीक है, सात दूनी चौदह, दो दूनी चार, यानी कि दो और आठ का मल्टीप्लाई करूँगा तो ये कितना आएगा थर्टी टू, और ये क्या था मेरा इज़ अ राइट आंसर, ठीक है, थर्टी टू मेरी क्वांटिटी आ चुकी है। ये देखिएगा इसमें क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किसी वस्तु को यानी कि दस रुपये में सौ आम खरीदे गए हैं, इन सौ आमों को किस दर पर बेचा जाए कि सौ रुपये प्रति लाभ हो सौ आमों के बीच में, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क रहेगा, ठीक है। एक क्वेश्चन आप भी कीजिएगा, इतनी मेहनत मैं करता हूँ तो आप भी एक क्वेश्चन कीजिएगा। इस क्वेश्चन को होमवर्क में लिख दीजिएगा और होमवर्क लिखने के बाद में इसे मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर दे दीजिएगा। मैं वेट करूँगा। ये क्वेश्चन याद रखिएगा, C G L two thousand seventeen में आया हुआ सवाल है, क्लियर? तो तब तक के लिए बने रहिए अपने EXAMvidyalaya में, ठीक है। And share and like and subscribe करना बिल्कुल ना भूलिएगा, ठीक है। तब तक लेके मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।